तो आज ये कोई व्लॉग नहीं है, यह है हमारे JEE Journey की वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यार कहानी स्टार्ट होती है नाइन्थ क्लास से। तो मैं हुआ करता था उससे पहले, लाइक नाइन्थ से पहले मैं हुआ करता था लाइक बिलो एवरेज लड़का, लाइक जो पीछे बैठ के सिर्फ डिस्टर्बेंस क्रिएट करते हैं और जो भी हो सकता था, लाइक मतलब पीछे बैठे बैठे बैक बेंचर्स जो होते हैं ना, जो वो बैक बेंचर्स जो जो करते हैं वो सब कराया है मैंने, ठीक है। तो लाइक टीचर्स का डांट खाना, होमवर्क कंप्लीट ना करना और लाइक <laughs> लड़कियों के लाइक गर्लफ्रेंड वगैरह बनाना, तो हाँ यार वो भी किया है। तो उस टाइम पर था लाइक वो एट क्लास में रिलेशनशिप था और था मतलब यार हाँ मुझे पता है उस टाइम पे लाइक एज बहुत छोटी थी मेरी, पर यार ठीक है था मेरा, ठीक है। तो लाइक था कि रिलेशनशिप था और लाइक मेरी पढ़ाई तो पूरी ख़राब थी, ठीक है। लाइक मेरी पढ़ाई बहुत ज़्यादा ख़राब थी, लाइक सिक्स क्लास में I got like nearly sixty five sixty five percent और सेवन्थ में भी मेरे like sixty two sixty three percent and in my eighth I got fifty seven percent. तो यार सेवन्थ क्लास का रिज़ल्ट मैंने दिखाया नहीं था, तो छुपा लिया था। और फिर जब एट्थ क्लास का रिज़ल्ट आया तो यार हुआ क्या कि मैंने लाइक छुपाया नहीं, इस बार मैंने सीधा पापा को दिखा दिया था और रिपोर्ट कार्ड दिया सीधे हाथ में। और जैसे ही पापा ने देखा कि 57%, तो यार उनका लाइक बहुत गुस्सा आया उन्हें और उन्होंने कुछ नहीं बोला यार, पता लाइक उन्होंने कुछ बोला नहीं और रिपोर्ट कार्ड फाड़ के फेंक दिया और फिर ऑफिस चले गए थे वो, ठीक है। और मतलब कुछ बोला नहीं उन्होंने कुछ। मुझे बहुत बुरा लगा यार कि मतलब यार मैं क्या कर रहा हूँ लाइक अपनी लाइफ में, है ना। फिर लाइक स्टार्ट फिर यहीं से स्टार्ट हुआ सब कुछ। लाइक मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लगा, आई फेल्ट सो गिल्ट और मैंने लाइक जो भी मैं कर रहा था लाइक गलत, वो सब मैंने छोड़ दिया, ठीक है। उसी दिन से मैंने लाइक छोड़ दिया वो सब चीज़ें और I felt very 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 bad. और फिर मैंने अपने एक फ्रेंड, मतलब senior friend like he Vipul, Vipul Singh, thank you so much भाई, तुमने भी बहुत हेल्प करी मेरी। तो विपुल को मैंने कॉल किया कि भाई मुझे एक बुक चाहिए मैथ्स की, तो ही गिफ्ट मी आर डी शर्मा। और उस टाइम पे लाइक आर डी शर्मा मैंने कभी देखी नहीं, मैं बहुत डरता था आर डी शर्मा से ना। तो ठीक है, मैंने कहा चलो देखते हैं। फिर उसके बाद मैंने करी के के डी coaching स्टार्ट। और यार जब मैं आया था ना तो के के डी coaching में लाइक ऐसा था कि मैंने दस दिन बाद स्टार्ट करी थी, ठीक है। तो आई वॉज लेट, ओके। तो दस दिन हो चुके थे और उसके कुछ दिनों बाद ही एक टेस्ट रख दिया था फिज़िक्स का। तो उसमें लाइक मेरे लीस्ट नंबर आए थे, सबसे कम, लाइक पूरी coaching में सबसे कम नंबर मेरे ही आए थे, ठीक है। फिर क्योंकि हाँ ऑब्वियसली दस दिन पहले का जो पढ़ा था मैंने बिल्कुल नहीं पढ़ा था, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हुआ कि मेरी मम्मी को सर ने कॉल किया कि for the like just update कि कैसा रिज़ल्ट आया, क्योंकि हाँ मेरे कम नंबर आए थे तो उन बच्चों के घर पे फ़ोन किया था और मेरे सबसे कम थे, ठीक है। तो फिर ऐसे ही सर ने बताया कि ये सबसे कम नंबर आए हैं, कंप्लेन करी मेरी मम्मी को। और फिर क्या हुआ कि फिर मैंने लाइक वर्क हार्ड वर्क का चालू किया काफ़ी ज़्यादा, like I am more hard working than doing smart work, okay. तो मैंने हार्ड वर्क किया अच्छा खासा, बहुत मेहनत करी, सर जो पढ़ा रहे हर एक चीज़ सबसे आगे बैठे, सबसे पीछे सबसे आगे आ गए हम लोग, ठीक है। फिर पढ़े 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 और फिर नेक्स्ट जो एग्ज़ाम हुआ था, लाइक टेस्ट हुआ था नॉर्मल coaching में, तो फिज़िक्स का ही हुआ था, तो उसमें I scored हाईएस्ट और पूरी coaching में लाइक मेरे हाईएस्ट आए थे, लाइक डबल का मार्जिन था जो सेकंड था, लाइक उसके सिक्सटीन सेवनटीन आए थे और मेरे थर्टी के आसपास आए थे, तो ऐसा रहा था। और फिर यार ऐसा ही था कि एक कॉन्फिडेंस आया मेरे अंदर कि यार मैं भी यार कर सकता हूँ, जो टॉपर्स है वो कोई अलग नहीं है, लाइक वो भी सेम ही है, ठीक है। तो मेरे अंदर एक कॉन्फिडेंस आया कि नहीं यार मैं भी कर सकता हूँ, ठीक। और thanks to Ashish sir, Nitin sir, Swati ma'am और पूजा मैम, लाइक आप लोगों ने मेरी ज़िंदगी बदल दी, लाइक लिटरली मैं जहाँ पे था और आज मैं जहाँ पर हूँ सिर्फ आपके वजह से, टोटल क्रेडिट आपको और मेरे मम्मी पापा को। बस मैं लाइक मैं जो था मैं जानता हूँ मैं कहाँ से कहाँ आ गया, तो thanks a lot. मैं लाइक बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ आप सभी का और हमेशा मैं आप सभी को लाइक मैं आपको, मुझे नहीं पता मैं कैसे आपका शुक्रिया अदा करूँ, मुझे कभी समझ में नहीं लाइक ये मेरे ऊपर एहसान है ज़िंदगी भर का। तो ऐसा ही रहा, फिर मैं लाइक हार्ड वर्क किया मैंने अच्छा खासा और नाइन्थ क्लास में फिर मेरे सेवेंटी टू परसेंट कुछ आए थे, ठीक है। और फिर टेंथ क्लास आ गई और it was board exam, okay. तो ये बोर्ड एग्ज़ाम की बात थी और लाइक मैंने ट्वेल्थ टेंथ जैसा मैंने नाइन्थ में वर्क किया था सेम वर्क मैंने टेंथ क्लास में किया था, ठीक है। बहुत बहुत मेहनत करी थी मैंने, लाइक बोर्ड में मैथ्स की सिर्फ मैथ्स सिर्फ मैथ्स की मैंने चार बुक लगाई थी, ठीक है। R S Agarwal, R D Sharma और मोनिका कपूर और एक और लगाई थी वो जो स्कूल से मिली थी, ठीक है, हम लोग को आ, कोई थी तो वो स्कूल से मिली थी, एक वो लगाई थी। तो यार चार बुक लगाई थी और सिर्फ मैथ्स की, और twenty plus sample papers chemistry, physics और मैथ्स के लगाए थे। तो मेहनत थी भाई अच्छी खासी। और then I scored ninety two point two percent in my boards. और उसके बाद कुछ दिनों बाद क्या हुआ कि मेरी फ़ोटो न्यूज़पेपर में आई और लाइक मुझे, मैं उठा और मैंने देखा, मेरे घर वालों ने बताया कि तुम्हारी पेपर में फ़ोटो आई है आज, तो दैनिक जागरण में, तो यार है यहाँ पर है वो फ़ोटो। तो यार उस दिन लाइक मेरे लिए बहुत ज़्यादा बड़ी बात थी, क्योंकि यार लाइक था कि मेरे लिए कि इट वॉज़ लाइक बहुत ज़्यादा बड़ी बात है, क्योंकि जो एट्थ क्लास में जो लड़की थी जो उसने मुझसे ऐसी ऐसी बातें बोली थी कि यार धीरज तू कुछ ज़िंदगी में कुछ कर नहीं पाएगा, तू एकदम ही मतलब तेरी सारी पढ़ाई जो दिखावे की है सब वेस्ट जाएगी, लाइक तू कुछ भी नहीं कर पाएगा ज़िंदगी में, और तेरे लाइक जो मेहनत कर रहा है उसका कोई फल नहीं मिलेगा, कोई रिज़ल्ट नहीं आएगा। लाइक उसने ऐसा कुछ बोल के रखा था मुझे, ठीक है, एट्थ क्लास में। तो फिर लाइक देन आई मतलब मेरे नंबर उससे ऊपर ही थे, ठीक है। <laughs> वो जो लड़की थी मेरे उसके नंबर मेरे नंबर उससे ऊपर थे, ठीक है। फिर मैंने कहा okay it was like proud moment for me और मेरे पेरेंट्स के लिए भी यार, क्योंकि उनने जो देखा था 57% का रिज़ल्ट और अब 92.2% और उनके लिए लाइक बहुत बड़ी बात है, ठीक है। और फिर आती है मेरी एलेवेंथ क्लास। तो यार उस टाइम पर मैंने देखी जीनियस मूवी, ठीक है। तो जीनियस मूवी का मुझे लाइक था अंदर से, मैंने मैंने देखी जीनियस मूवी, ठीक है। तो उसमें ना लाइक आपने देखा होगा उसमें IIT Roorkee की स्टार्टिंग कि मैं जो बिल्डिंग है वो IIT Roorkee की है। तो यार वहाँ से मैं लाइक ऐसा मोटिवेट हुआ कि यार भाई क्या है ये आईआईटी, मुझे नहीं पता था लाइक आईआईटी क्या है। तो मैं तो लाइक ओके engineering है, engineering ठीक अच्छी बात है, लाइक अदर ऑप्शन है, वैसे ही करियर ऑप्शन एक ये भी है, मुझे नहीं पता था, लिटरली मुझे कुछ नहीं पता था, ठीक है। तो स्पेसिफिकली IIT Roorkee की ही बिल्डिंग है, तो मेरा था एक आईआईटी मतलब IIT Roorkee, बस मेरे अंदर ये आ गया था, ठीक है। तो और हाँ, मैंने kota factory भी देखी थी, तो उसमें लाइक मुझे पता लगा कि Kota is like biggest education hub और जेई की coaching के लिए सब लोग वहीं जाते हैं। तो मैं और मेरे पापा गए थे कोटा एलेवेंथ में जेई की तैयारी करवाने, तो गए हम लोग और हम लोगों ने एडमिशन लिया न्यूक्लियस एजुकेशन में, और हम लोग ने लाइक फिर वापस आए हम लोग। फिर हमारे टेंथ के एग्ज़ाम हुए और जैसे एग्ज़ाम दिए और फिर क्या हुआ, फिर आया कोविड नाइन्टीन, हमारा हमारा प्यारा कोविड नाइन्टीन। तो फिर हम लोग की क्लासें हुई ऑनलाइन, ऑनलाइन लेक्चर्स चले और जो कोटा की क्लासेस थी वो रेगुलरली लेक्चर्स चलते हैं, लाइक वो लोग वीडियो डाल देते थे और देखते रहो अपना बढ़िया अपने ऐप पर। तो मैं देखता था क्लासेस, ऐसी बात नहीं है मैंने नहीं देखे, मैंने देखे, काफ़ी देखे, बहुत देखे। तो अगस्त तक सब कुछ सही चला, बहुत बढ़िया चला, बहुत मज़ा आ रहा था। फिर हुआ मेरे लाइक जब मेरा बर्थडे था, मेरा बर्थडे हुआ अगस्त में, और फिर मुझे हुआ माइग्रेन का बहुत ज़्यादा पेन। तो यार माइग्रेन में लाइक मेरा बहुत सर दर्द होता, बहुत ज़्यादा, लाइक लिटरली हद से ज़्यादा, क्योंकि लाइक ऑब्वियसली वॉच टाइम बहुत ज़्यादा था यार हमारे लैपटॉप पर। लाइक छः घंटे की क्लास चलती थी, फिर उसके बाद हम लोग लेक्चर हम लेक्चर्स भी देखते थे, और फिर जो भी पी एफ पी डी एफ्स आती थी, होमवर्क भी लाइक उसी से करना है, तो यार बहुत ज़्यादा वॉच टाइम से थोड़ा सर पे असर पड़ता है यार, कितना ही देखोगे तुम, है ना। फिर फिर लाइक मैंने पढ़ाई रोक दी थी वहीं पे, क्योंकि यार हेल्थ इश्यूज़ हो रहे थे बहुत ज़्यादा, ठीक है। मैंने लाइक पंद्रह बीस दिन की पढ़ाई रोकी, और फिर मैंने जब दोबारा रीस्टार्ट करी तो बस वो हमेशा के लिए रह ही गया। वो मैं मतलब कम पेंडिंग पोर्शन ऑब्वियसली कंप्लीट नहीं कर पाएंगे भाई, पंद्रह दिन में जेई का पोर्शन कहाँ निकल जाता है ना। तो फिर अक्टूबर आया, ठीक है, और मैंने लाइक छोड़ दी फिर प्रॉपर पढ़ाई। <laughs> मैंने पूरी पढ़ाई छोड़ दी, मैंने इलेवेंथ के भी नहीं पढ़ा, कुछ नहीं पढ़ा। फिर मैं जो आता था ना, जो मैंने पढ़ा था वो भी भूल गया मैं, ठीक है। फिर मैंने लेक्चर देखना बंद कर दिया, और मैंने लाइक फिर आई इलेवेंथ के पेपर। मैंने इलेवेंथ के ऐसे ही पेपर दिए स्कूल में, और 57% फिर मतलब जहाँ था ना मैं एट्थ में 57% फिर आए मेरे इलेवेंथ क्लास में। और फिर मेरा लाइक बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब हुआ कि भाई क्या हो रहा है ये। फिर आते हैं, फिर आया ट्विस्ट कहानी में। आशीष सर ने मुझे बुलाया अपनी coaching के इनाग्रेशन में कि धीरज आओ तुम। मैं गया, और यार फिर उस वो पहला समय था जब ट्वेल्थ क्लास में सर ने लाइक पहला बैच था ये ट्वेल्थ क्लास का सर का। उससे पहले coaching वाज लाइक सिर्फ टेंथ तक के लिए थी, ट्वेल्थ क्लास का पहला बैच था। तो सर ने कहा कि तुम्हारा लाइक सर ने पूछा अपडेट्स के क्या क्या पढ़ क्या हो रहा है क्या, तो मैंने बताया सर इलेवेंथ तो मेरी लाइक पूरी ख़राब हो गई। सर ने कहा कल से तुम हमारी coaching में आओ। सर लाइक मुझे इतना अपना मानते थे, सर ने कुछ हाँ हेलो कुछ नहीं बोला, सर ने सीधे कहा कल से तुम मेरी coaching में आओ। तो मैं गया, <laughs> मैं, मैं रोज़ जाना चालू किया, ठीक है। तो मैं रोज़ गया, सर लाइक बहुत अपना मानते थे मुझे, ठीक है, अपना लाइक एकदम जैसे बिल्कुल होता है ना अपना ही लड़का है ये, वैसे ही मानते थे। तो मैं गया, फिर उन मेरे आशीष सर, नितिन सर और तरुणा मैम, यार इन लोगों ने जितनी हेल्प करी है ना मेरी, मजाक से हट के, अगर मैं आज हूँ यहाँ पर ट्वेल्थ में, अगर मेरे इतने अच्छे नंबर आए, फिर मैं जेई क्लियर हुआ, सीधा सीधा पूरा पूरा क्रेडिट मेरे आशीष सर, नितिन सर और तरुणा मैम को जाता है। लाइक लिटरली इतने अच्छे से पढ़ाया था उनने, हर एक चीज़, हर एक टॉपिक, लाइक उनने लाइक बेसिक पढ़ाया था, पर वो एडवांस लेवल का भी मैं बहुत आराम से टैकल कर पाया था, ठीक है। तो था कि और मतलब फिर पेरेंट्स का सपोर्ट बहुत ज़्यादा इनक्रेडिबल था हमेशा से। लाइक मेरे मम्मी पापा लाइक इतने ज़्यादा अच्छे हैं कि लाइक उनने कभी लाइक मुझे डांटा नहीं कि मतलब अगर मेरे कम भी नंबर आए तो कहाँ आगे मतलब धीरज ये क्या है, लाइक लाइक मुझे भी बुरा लगा था, ऐसा बात नहीं है। तो चीज़ें थी, हुई थी मेरे साथ, ठीक है।
फिर आते हैं और अलॉन्ग विथ पेरेंट्स मेरे बहुत, मेरे तीन दोस्त थे, बस तीन, तीन ही थे और आज भी ये तीन हैं, हमेशा रहेंगे ये तीन, ठीक है। तो संभ्रांत प्रिंस थे, तो भाई इन लोगों की वजह से लाइक बहुत ज़्यादा एक सपोर्ट रहा, हमेशा से रहा। Prince is now in N D A, N D A Khadakwasla, he is under training और वो भी बहुत अच्छा कर रहा है लाइफ में। और अभी संभ्रांत का लाइक चल रहा है, उसका neet है तो, और वो भी बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा है, कोटा में एल एन में है। तो thanks a lot Sambhrant and Prince, तुम दोनों ने लाइक जितना साथ दिया, मैं नहीं बता सकता कि मैं कैसे आप तुम दोनों को लाइक thank you बोलूँ, पर मैं इस वीडियो से आप तुम दोनों को बताना चाहता हूँ thanks a lot. Like तुम दोनों ने मुझे जितना मोटिवेट किया है ना मेरे को, मतलब, मतलब मैं कभी सोच भी नहीं सकता कि तुम्हें इतना। भाई एक दिन मतलब क्या हुआ, हम लोग नॉर्मल बसंत चाय पे गए थे, चाय भी नहीं गए थे, नॉर्मल कुछ नहीं था। प्रिंस और सम्राट ने एकदम से बोला कि धीरज भाई तू आंसर टॉप मार देना, क्यों ज़्यादा इतना कंपटीशन थोड़ी है, मार दे आंसर टॉप। मैंने कहा हाँ कर तो सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत तो नहीं है, मैं पढ़ तो, पढ़ता तो था ही, क्योंकि उस टाइम पे इतना कॉन्फिडेंस था कि बोर्ड्स में तो टॉप मार सकता हूँ मैं, तो ठीक है चला। फिर तब पता नहीं था कि जेई टॉप मार देंगे, तो ऐसे ही चलो छोड़ो। हाँ तो फिर सम्रांत, मैंने कहा था तीन दोस्त, तो सम्रांत और प्रिंस लाइक इन लोग का बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहा। और the third one is Muskan, thanks a lot Muskan, तुमने लाइक मुझे जितना सपोर्ट किया ना लाइक बहुत ज़्यादा, लाइक केमिस्ट्री में तुमने लाइक साथ बैठ कर पढ़ाया मुझे ना। तो एक जो हम लोग की जो ग्रुप स्टडी होती थी बहुत ज़्यादा लाइक बहुत ज़्यादा अच्छा सपोर्ट रहा, लिटरली बहुत ज़्यादा सपोर्ट अच्छा रहा। और thanks a lot यार, लाइक तुमने बहुत ज़्यादा हेल्प करी और with your support and help like like मुझे नहीं लगता कि मेरा जेई तुम लोग के बिना होता, तुम तीन के बिना मुझे नहीं लगता हो पाता। लाइक तुम तीन क्या, लाइक अगर मेरी लाइफ में अगर कोई भी इंसान की कमी होती जो आज जो मतलब थे उस टाइम पे, तो शायद नहीं हो पाता ना। लाइक जो एट्थ में मेरे साथ हुआ वो भी किसी रीज़न से हुआ था, तो काफ़ी अच्छी बात थी। तो और यार वो केमिस्ट्री के दिन यार भाई क्या ही बताऊँ, हम लोग केमिस्ट्री की जो ऑनलाइन क्लासेस होती थी, हम लोग बढ़िया बढ़िया चलता था। लाइक हम लोग के नंबर भी सेम ही आए थे फिर, ठीक है, हम लोग साथ में पढ़ते थे, साथ में सब क्लासें लेते थे, जो मैं नहीं आता था वो मुझे बताती थी और मुझे आता था वो मैं उसे बताता, ठीक है। तो आज भी हम लोग बहुत अच्छे दोस्त हैं सब लोग, हम मतलब आज भी प्रिंस, सम्रांत और मुस्कान, ये लोग आज भी मेरे दोस्त हैं और हमेशा रहेंगे लाइक फॉर एवर। तो फिर उसके बाद आते हैं तो like with these peoples, like ये टीचर्स, ये तीन टीचर्स, ठीक है, और ये तीन दोस्त, तीन टीचर्स और ये तीन दोस्त और मेरे मम्मी पापा और मेरा भैया। यार तीन दोस्त, तीन टीचर और तीन फैमिली मेम्बर भाई काफ़ी हैं तुम्हारी ज़िंदगी के लिए, लाइक लिटरली, मतलब तुम्हें और किसी की ज़रूरत नहीं है। अगर तुम एक प्रिपेयरिंग स्टूडेंट हो, लाइक तुम किसी एग्ज़ाम के प्रिपेयर कर रहे हो, तो यार तीन दोस्त, तीन टीचर और तीन फैमिली मेम्बर काफ़ी है भाई तुम्हारे लिए, लाइक लिटरली यार। मतलब मेरे भैया ने लाइक बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया मजाक से हट के। मतलब जब भाई मुझे आज भी याद है जब मैं रात में पढ़ता था ना, लाइक मतलब रात में मैं मतलब बहुत कम सोया लिटरली, मतलब मैं मुश्किल है कि कंसिक्वेंटली मैं दो रात सोया हूँ शायद, ठीक है। मैं दिन में सोता था चार पाँच घंटे के लिए और बाकी मैं पढ़ता रहता, ठीक है। तो भैया ने भी लाइक मेरा इतना सपोर्ट किया, लाइक भैया मुझे रात में मैगी बना के खिला रहा है, कुछ पास्ता बना के खिला रहा है, कभी कुछ बना के खिला रहा है। तो यार ये भी एक सपोर्ट रहता है यार। और कभी मतलब ऐसा नहीं हुआ कि अगर मैं पढ़ रहा हूँ तो कह दिया कि कुछ और कर, मतलब परेशान कभी कुछ नहीं किया। मतलब अगर मैं पढ़ रहा हूँ तो किसी ने कुछ नहीं कहा मुझसे लाइक घर में, लाइक ये सपोर्ट जो रहा है ना भाई, यही सपोर्ट चाहिए होता है लाइक तैयारी करने वाले बच्चे को। तो बहुत अच्छा सपोर्ट रहा भैया, मम्मी पापा सबके वजह से। मतलब घर पे भी मेरा एक ऐसा एनवायरनमेंट था कि अगर मैं पढ़ रहा हूँ तो मुझे कोई डिस्टर्ब नहीं करता था। तो लाइक था भाई अच्छा खासा। तो thanks a lot भैया, thanks a lot mummy papa. और I hope आप तीनों मुझ पे बहुत ज़्यादा प्राउड हो गए आज के दिन पे। तो इन सब की मदद से लाइक मेरे ट्वेल्थ में I score 91.8% और मैथ्स में I got 96 और केमिस्ट्री में I got 91। So boards got very well. My 57 से जो एलेवेंथ में आए थे 57, वहाँ से 91.8, लाइक I know बहुत आप लोग, आप लोग नहीं हो सकता आप लोग ना कनेक्ट कर पाओ, क्योंकि बहुत से होंगे जो टॉपर्स रहे होंगे बचपन से, तो लाइक वो बचपन से टॉपर हो तुम और फिर जो नीचे से टॉप होता है ना, तो इतना से इतना जाना it's like quite like है, लाइक दम लगती है भाई उसमें, ठीक है। तो एक जो बिलो एवरेज है उसे ऊपर आने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, ठीक है। तो ठीक है, तो ऐसा चल रहा था। और with this people I get my twelfth और मेरे अच्छे खासे नंबर आए, ठीक है। फिर अलॉन्ग विद बोर्ड्स में ऐसा नहीं है मैं जेई का मैंने लास्ट में किया, मैं लाइक ट्वेल्थ में भी कर रहा था जेई का प्रिपेयर, ठीक है। इन लोग, इन तीन लोगों को पता भी था कि मैं जेई का कर रहा हूँ, मेरे टीचरों को भी पता था। तो यार मैंने सुबह शाम जैसे ही मेरा ट्वेल्थ का बोर्ड्स हुआ, हाल मैंने लाइक लेक्चर्स देखना चालू किए, पी वाई क्यूज़ लगाए, मॉक टेस्ट दिए, लाइक बहुत सारे सैम्पल पेपर दिए और लाइक बहुत ज़्यादा लाइक करते रहा मैं, करता रहा करता रहा करता रहा करता रहा विदाउट एनी रिजल्ट। लाइक मुझे जेई में, जेई का तो भाई मतलब मुझे लग ही नहीं रहा था कुछ भी होगा, क्योंकि यार कंपटीशन इतना है ना भाई, coaching वाले इतने लड़के हैं, इतने बच्चे हैं कंपटीशन के, मैं मेरा क्यों होगा, मैं तो ये सोचता था। <laughs> मैंने तो कुछ किया भी नहीं, मैंने ट्वेल्थ भर, मैंने इलेवेंथ भर कुछ नहीं किया, मैंने ट्वेल्थ में ही मेहनत करी पूरी, तो मुझे लगता मेरा नहीं होगा, ठीक है। तो मैंने शायद आठ से ज़्यादा एंट्रेंस एग्ज़ाम भी भरे थे, क्योंकि यार मुझे लग रहा था कि पढ़ाई तो मैंने करी है पर कंपटीशन टफ है तो हो सकता है मेरा किसी को किसी में ना हो, तो मैंने भर दिया था, ठीक है। तो I gave my entrance exam JEE, और मेरा जेई वन जो कि एक्सपीरियंस नहीं था उतना अच्छा, तो मेरा जेई वन गया बिल्कुल, और गया मतलब कट ऑफ भी नहीं निकला था भाई उसका। तो मुझे लगा कि भाई क्या हुआ ये, मैंने लाइक एनालाइज किया पेपर, फिर पेपर एनालाइज करने के बाद मैंने अपनी मिस्टेक्स देखी कि क्या क्या मिस्टेक्स आई मेरी। तो उसके बाद क्या हुआ कि आई स्कोर्ड लाइक ठीक है, फिर मैंने लाइक एनालाइज किया और फिर मैंने मेंस टू दिया, लाइक बहुत ज़्यादा एनालाइज करके मैंने अपनी सारी गलतियाँ देखी और फिर मेंस टू जब मैंने दिया तो या I I scored good percentile but not that much, like उतना नहीं कि मैं ट्रिपल आई टी या एन आई टी में मुझे लाइक कोई भी ब्रांच मिले अच्छी ठीक ठाक, मतलब मुझे मतलब बहुत उतना था कि हाँ क्वालिफाई था और लाइक बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं मिल रहा था, या मिल रहा था तो जी एफ टी आई मिल रहा था जो कि मुझे नहीं लेना था। तो क्योंकि क्योंकि ऑब्वियसली क्योंकि मैं मैं एक जे पी नोएडा मैंने देख रखा था, जे पी नोएडा मतलब मैंने उसमें एडमिशन भी ले लिया था, ठीक है। I got J P Noida C S C in sector sixty two, okay. तो लाइक यही है, लाइक जे पी नोएडा में सबसे ऊपर कैंपस और सबसे ऊपर वाली ब्रांच यही थी, ठीक है। तो मुझे सबसे बहुत तगड़ी ब्रांच मिल गई थी जे पी नोएडा में, तो मैं खुश था, मेरे पापा भी बहुत खुश थे उसमें जे पी नोएडा में, कोई दिक्कत नहीं थी, जे पी नोएडा लाइक खुश थे घर वाले, ठीक है। बट मेरे दिल में एक बात थी कि तुमने जो सपना देखा था क्या ये वो है? तो हमेशा मेरे अंदर से एक ही आवाज़ आई कि नहीं। तो मैं लगा रहा, मैंने जेई एडवांस्ड के लिए पूरा दम दिया, करता रहा करता रहा करता रहा, मतलब मैंने बहुत रगड़ा बहुत रगड़ा। और कुछ वो एक टाइम था जब बहुत से लोगों ने मुझसे ये बोला था कि तू पागल है क्या, बिना coaching के तू जेई क्रॉस करना चाह रहा है, वो भी एडवांस्ड। तो कहीं ना कहीं वो लगा कि यार क्या हो गया, लाइक ठीक है ना, मैं मेहनत कर रहा हूँ तो इन लोग को क्यों दिक्कत है। पर नहीं, वो लोग भी बहुत ज़रूरी थे, क्योंकि अगर वो लोग नहीं होते तो लाइक मैं और ज़्यादा नहीं दे पाता ना। तो इट इट वेंट्स लाइक होता है। तो I ignored everyone and worked day and night और watching YouTube lectures, strategy videos and given my JEE advanced 2022 on 29th of August. तो मैं गया सुबह, बढ़िया बढ़िया तैयार वैयार होके, फिर छः घंटे का एग्ज़ाम, लाइक तीन घंटे नौ से बारह, फिर दो तीन घंटे का शायद ब्रेक, और तीन बजे से सात बजे तक चला था एग्ज़ाम, छः बजे तक चला था एग्ज़ाम, ठीक है।
तो चला एग्ज़ाम, ठीक है, तो मैंने दिया और मैं आ गया। फिर फिर then I got my JEE advance result on eleventh of September, ठीक है। तो I saw the result and my category rank came, या I am category, okay. So I got my category rank two five six nine. तो आई सर्च ऑन इंटरनेट कि मुझे कौन सा आईआईटी मिलेगा इस रैंक पर। तो I got to know many IITs, मुझे बहुत सारे आईआईटीज़ मिल रहे थे, लाइक कानपुर भी मिल रहा था और रुड़की, वो सब मिल रहे थे मुझे, ठीक है, काफ़ी अच्छे अच्छे आईआईटीज़ मिल रहे थे, बट ऑब्वियसली लोअर रैंक, क्योंकि ऑब्वियसली लाइक रैंक नहीं थी। तो फिर हुई काउंसलिंग स्टार्ट और मैंने IIT Roorkee को सबसे ऊपर रखा, ठीक है, और फिर बी एच यू को। तो in my counselling period I got, like in my mock counselling period I got G P T in IIT Roorkee as my mock seat allotment. तो फर्स्ट राउंड हुआ और my first round starts with IIT B H U mining, okay. तो it was like I was happy, I was happy, not like I was enough happy enough, okay. But अंदर ही अंदर एक बात थी कि रुड़की चाहिए भाई, पता नहीं क्यों अंदर था कि भाई रुड़की चाहिए बस। तो ठीक है, अब चला, पांच राउंड हुए, like first second third fourth fifth, fifth round तक मेरा बिल्कुल नहीं हिला नहीं भाई वो, लाइक IIT Roorkee नहीं मिला मुझे, ठीक है। फिर आते हैं सिक्स्थ राउंड पे, जो कि लास्ट राउंड था। तो लास्ट राउंड था और मैं गया, मैंने देखा और बस I saw IIT Roorkee geological technology and yes भाई जो खुशी मुझे हुई ना भाई ज़िंदगी की, लाइक मेरे बेस्ट लाइक मेमोरी है वो कि यार IIT Roorkee जो मैंने सपना देखा था बचपन से, लाइक टेंथ क्लास में सपना देखा था, वो सच हुआ है। तो हाँ यार, तो मैंने सारी फिर फॉर्मेलिटीज़ करी और I got my dream college, और जो कि मैंने मूवी में देखा था, ठीक है। And yes I done all my formalities on twenty seventh of October. मैं गया अपने ड्रीम कॉलेज में, अपने मम्मी पापा के साथ गए थे और काउंसिल उस उस टाइम पे रिपोर्टिंग थी, ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह था। और जो कि जो कॉलेज मैंने जीनियस मूवी में देखा था वो कॉलेज मैं अपनी आंखों के सामने देख रहा था। तो आई लाइक मुझे रोना आ गया था उस टाइम पर ऑब्वियसली। और एवरीथिंग वेंट गुड। और फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करने के बाद मैं गया अपने हॉस्टल, और हॉस्टल में मुझे मेरा रूम अलॉट हुआ और ट्रिपल शेयरिंग रूम था, तो काफ़ी वो भी ठीक था। लाइक मेरे रूममेट्स भी काफ़ी अच्छे थे, Aditya and Aryan, like both are so like so good. Like आज भी मेरी उनसे बात होती है, काफ़ी अच्छी बात होती है और ऐसी बात नहीं है, काफ़ी बहुत अच्छे लोग हैं वो लोग भी। और उस दिन मैं IIT Roorkee के हॉस्टल में सोया, तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा लाइक बड़ी बात थी वो। तो that's what about my IIT JEE story. तो गाइज़ कैसे लगी आपको मेरी स्टोरी, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। तो मैं, और हाँ, मैं आज ये पहन के आया हूँ कि भाई देख लो। तो हाँ भाई, आज मैं स्पेशली IIT Roorkee की हुडी पहना हूँ, तो इट फेल्ट सो गुड कि ये लोगो जो मैंने सपने में सोचा था आज ये मेरे सीने पर है। तो ये भाई कमाया है, तो आई रिस्पेक्ट अ लॉट। और मैं चाहता हूँ कि चार पाँच साल बाद जब मैं निकलूँ इस कॉलेज से, तो जो बनकर निकलूँ वो वक्त बताएगा। तो thanks a lot, here's what my JEE story. और हाँ, मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, अब शायद आप कुछ लोगों को दिक्कत होगी कि ये तो कैटेगरी है, तो भाई ठीक है भाई, तुम्हें दिक्कत हो रही है तो मैं जो करना है कर लो, कमेंट में लिखना है लिख दो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। बस यार मैं इतना कहूँगा कि यार देखो, सब लोग एक जैसे नहीं होते हैं। लाइक हाँ मुझे पता है यार कि देखो तुम में से काफ़ी जनरल वाले हो गए, तो उसमें यार देखो मैं कुछ कर नहीं सकता है, देखो मैंने पॉलिसीज़ नहीं बनाई है ना, और ऑब्वियसली अगर तुम भी सेम कैटेगरी के होते तो ऐसा नहीं है कि तुम इस अपॉर्चुनिटी को रिजेक्ट कर देते या तुम नहीं लेते, ठीक। अब भाई मैंने नहीं बनाया यार रूल्स रूल्स एंड रेगुलेशंस, तो जिनने बनाई उनसे जाके लड़ो, मेरे कमेंट में आके मुझसे कुछ मत कहना। मैं जो हूँ मैं हूँ IIT Roorkee में, और हाँ I am I am a category student, I am S C category student. तो भाई ठीक है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, जो करना है कर लो, जो कहना अगर कह भी रहा तो कह दो, मुझे कोई दिक्कत नहीं हो, ठीक है। सो बस मैं इतना कहना चाहूँगा कि though I am S C category student, but 57% से IIT Roorkee तक का सफ़र, उसके बीच में जो मेहनत है वो मैं जानता हूँ, वो आप कमेंट करने वाले नहीं जानते हो, ठीक है। तो कोई बात नहीं, आप कमेंट करो, हम अपनी मेहनत करते हैं और आगे भी हम जो भी करेंगे वो आप देखते रहना, तो मुझे उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और, और यार मैं बस इतना कहना चाहूँगा कि जो मेरी स्टोरी थी, like it was like below average student. और भाई अगर आपको बोलना हो लाइक होंगे, देखो ऐसा नहीं है, लाइक सब हमेशा होता है ऐसा कि लाइक मैं समझता हूँ यार कि देखो जब तुम मेहनत करो और तुमसे जो कम मेहनत कर रहा है, ऑब्वियसली मैंने हो सकता है कि आप लोग में से काफ़ी लोगों ने मुझसे बहुत ज़्यादा मेहनत करे होगी और उन्हें लाइक अच्छा कॉलेज नहीं मिला, फॉर श्योर हो सकता है ऐसा होगा, ऑब्वियसली होगा। पर यार देखो मैं उसमें कुछ नहीं कर सकता यार, देखो ना मैंने पॉलिसीज़ बनाई ना मैंने कुछ किया, मुझे मिला, मुझे मेरी रैंक पर वो मैंने लिया, आपको मिलता आप भी लेते हैं ना, तो उसमें लाइक देखो मेरी गलती नहीं है, है ना, मैं जो हूँ, मैं जिस घर में आया मेरी क्या गलती है, इस कास्ट में पैदा हुआ है ना, मेरी कोई गलती नहीं है इसमें।
तो बस इतनी सी बात है कि मैंने, हाँ हो सकता है आप में से बहुत तो से कम मेहनत करी हो, पर मैं किसी को कह नहीं रहा कि मेरी कैटेगरी है, ये है, वो है, तो, तो बहुत है मेहनत। मैं, मैं, मैं खुद मान रहा हूँ कि मैंने कम, आप लोगों से कम मेहनत करी है, ठीक है, पर इसका मतलब ये नहीं है मैं ऐसे ही आ गया हूँ, ठीक है। तो जो मैं आया हूँ वो मैं जानता हूँ। तो आपको अगर कुछ कहना भी है और कह लो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपका फ्रस्ट्रेशन निकल रहा है मेरे कमेंट सेक्शन में तो मैं उसमें भी खुशी है। तो मैं बस इतना कहना चाहूँगा कि thanks for watching our video. मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अब आज की बात करते हैं यहीं पर ख़त्म, वीडियो हो चुकी है बहुत ज़्यादा लंबी, तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।
और अगर आप में से काफ़ी लोग नए आ रहे हो मेरे चैनल पर तो गाइज़ मैं आपको बताऊं, I am the youngest Indian YouTuber to do 365 days 365 vlogs challenge. और हमारा ये फोर्टी थर्ड व्लॉग है, लाइक वीडियो है, और चल रहा है हमारा काफ़ी अच्छा। और मेरा एम है कि 365 डेज़ 365 व्लॉग्स होंगे, और मैं चाहता हूँ आप मेरी इस जर्नी में मेरा साथ दीजिए। तो सब्सक्राइब कर लो भाई अपने भाई को। आज मैं पहली बार अपने चैनल पर खुद से बोल रहा हूँ सब्सक्राइब करने को, तो कर लो भाई, ठीक है। और शायद आखिरी बार बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं तो नहीं बोलता सब्सक्राइब करने को भाई। देखो जैसे करना होगा वो कर लेगा, ठीक है, मुझे पता है। तो कर लो भाई अगर अच्छा लगा हो तो।
गाइस फॉलो कर लो भाई अपने भाई को इंस्टाग्राम पर, और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तो guys bye bye, take care, bye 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 bye.